बिहार में आज जातीय जनगणना की आंकड़ा आ गया है। जब देश में जातीय जनगणना की बात चल रही है, विपक्ष लगातार ओबीसी महिलाओं के आरक्षण की बात कर रही है, तब बिहार के मुख्यमंत्री ने जातीय जनगणना का आंकड़ा सामने लाकर रख दिया है। नमस्कार, मैं BAHUJNA GIRI और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. आज जिस तरीके से जातीय जनगणना का आंकड़ा सामने रखा गया, उसके बाद सत्ता पक्ष में बीजेपी में बौखलाहट देखने को मिली है। आ, लगातार कोई ना कोई आकर सामने आकर अलग-अलग बयानबाजी करते जा रहे हैं। फिलहाल वो हम आपको बाद में बताएंगे, लेकिन पहले ये बता दें कि राहुल गांधी ने हाल फिलहाल में ही कहा था कि अगर हम सत्ता में आए तो पूरे देश में जातीय जनगणना करवाएंगे। राहुल गांधी ने ये लगातार ओबीसी के महिलाओं के लिए भी आरक्षण, जब महिलाओं का बिल आरक्षण आया तो उसमें भी ओबीसी के महिलाओं के लिए लगातार मांगे उठाई कि ओबीसी के महिलाओं के लिए अलग से सीटें आरक्षित होनी चाहिए, लेकिन खैर सुनी नहीं गई और वोट पड़े, बिल पास हो गया। लेकिन इसमें अब बिहार जो है पहला राज्य ऐसा बन गया है जिसने जातीय जनगणना कर एक आंकड़ा सामने रख दिया गया है। उसके बाद बौखलाहट सब में देखी जा रही है। अब जानना यह है कि जातीय जनगणना आखिर जरूरी क्यों है। जरूरी होता है क्योंकि जो लोग पिछले पिछड़े हुए हैं, मुख्य धारा में जुड़े नहीं हैं, उनके लिए ये बेहद जरूरी होता है ताकि उन्हें मुख्य धारा से जोड़ा जा सके। बिहार में चाहे पूरे देश की बात करें तो दो हिस्सों में बटा हुआ है, सवर्ण जाति और पिछड़ी जाति में ये पूरा देश बटा हुआ है। एक इतिहास रहा है अत्याचार और शोषण का, एक जाति दूसरे जाति पर शोषण करता रहा है, इसीलिए उनको आरक्षण देना और उनके हक अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए ये जनगणना किया जाता है। उनकी जानना जरूरी होता है कि उनका शिक्षा क्या है, उनका एजुकेशन लेवल क्या है, उनकी आर्थिक स्थिति क्या है, उनकी संख्या कितनी है और कितने परसेंट लोगों के पास कितनी आर्थिक, कितनी फाइनेंशियली वो स्ट्रांग है, कितने परसेंट लोग जो हैं शिक्षित हैं, उनमें से कौन से ऐसे लोग हैं जो शिक्षा के दबाव में हैं, शिक्षा से दूर होते जा रहे हैं। इन सारी चीज़ों के लिए जनगणना करना बेहद ज़रूरी होता है और इसी के लिए जनगणना किया जाता है, उन्हें मुख्य धारा में जोड़ा जाता है। और इसलिए भी ज़रूरी होता है कि जो लोग अपने आप को आरक्षण के लिए जन अनुसूचित जाति जनजाति में ऐड करवाना चाहते हैं ताकि आरक्षण मिल सके, तो वो अपना पिछड़ापन साबित कर सके, इसलिए भी जातीय जनगणना जरूरी होता है। लेकिन जब से आंकड़ा आया है तब से बौखलाहट भी देखने को मिल रही है। एक सवाल और है कि केंद्र सरकार ने जब लोकसभा में इस बात को उठाया गया था, मुद्दा को, तब केंद्र सरकार ने साफ तौर पर मना कर दिया था कि जातीय जनगणना और पूरे देश में करना बेहद मुश्किल है, ये बहुत बड़ा काम है, हो नहीं पाएगा, और ये कहकर टाल दिया गया था। अब जो है नीतीश कुमार ने ये करारा जवाब दे दिया है केंद्र सरकार को और करके दिखा दिया है। बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने भी ये बयान ये बयान देते हुए कहा कि हमने बहुत कम समय में जो है ये जनगणना किया है और इसका आंकड़ा जो सामने रखा है, इसमें लगातार अड़चने डाली गई। हाई कोर्ट ने भी इस पर बैन लगा दिया गया था और तमाम जो है कहा सुनी हुई, कितनी सारी चीजें हुई। तमाम अड़चनों के बाद, बाधाएं आने के बाद भी नीतीश की सरकार ने और तेजस्वी लालू यादव की सरकार ने जो है मिलकर ये आंकड़ा सामने ला दिया, जनगणना करवाई है और करवा कर जो है बेहद कम समय में इस आंकड़े को सामने लाकर रख दिया गया है। आंकड़े में साफ तौर पर जो है ये आंकड़ा आने वाले लोकसभा चुनाव में 2024 में असर डालने वाला है। साफ तौर पर अब जो है आने वाले चुनाव में इन आंकड़ों की बात होगी, हिस्सेदारी की बात होगी और जो समाज है वो अपने हक अधिकार की बात करेगा। आपको बता दें कि ये इनमें आंकड़ा कितना है, किसका कितना आंकड़ा जो सामने निकल कर आया है वो एक बार हम आपको बता देते हैं। पिछड़ा वर्ग जो है उसकी जो संख्या है प्रतिशत में बताया तो सत्ताईस दशमलव एक दो परसेंट है और अगर वहीं अत्यंत पिछड़ा जो है वो छत्तीस प्रतिशत है। अनुसूचित जाति जो है वो उन्नीस फीसदी है, अनुसूचित जनजाति जो है वो एक दशमलव छः आठ दो चार प्रतिशत है। अनारक्षित वर्ग जो है वो पंद्रह प्रतिशत है। ये कुल आंकड़े जो है ये पूरा दर्शा रहे हैं और तमाम लोगों ने ट्वीट करके भी बताया है और जनगणना आने के बाद, आंकड़े आने के बाद तमाम लोगों के बयान भी आए हैं। तेजस्वी यादव ने कहा है कि हमने बहुत कम समय में ये जो काम करके दिखाया है, तमाम अड़चने डाली गई सरकार की तरफ से, बीजेपी सरकार ने तमाम अड़चने डाली, लेकिन उसके बाद भी हमने ये काम करके दिखाया है। वहीं पीएम MODI का भी बयान आया है, लाइव उन्होंने भा-, भाषण में कहा है कि कुछ लोग जो हैं वो हिंदू मुसलमान और हिंदुओं को बांटने का काम करते थे और आज भी कर रहे हैं और ये ब-, ब-, वोट के लिए, वोट बैंक के लिए हिंदुओं को आपस में बांटकर, जाति में बांटकर, वोट के लिए बांटकर काम कर रहे हैं, ये पाप कर रहे हैं। सोचिए, जातीय जनगणना करा देना पीएम नरेंद्र MODI के लिए पाप है। वो कह रहे हैं कि जाति में बांटकर पाप किया जा रहा है।
वहीं केंद्रीय मंत्री गृह गृहराज गिरिराज ने कहा है कि ये जो जातीय जनगणना आई है वो एक भ्रम फैलाने का काम किया जा रहा है। बिहार में लोगों को आ, आपस में बांटने का काम किया जा रहा है। वहीं SANJAY Singh ने आंकड़ा आने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है और उन्होंने कहा कि न्याय करने के लिए लोगों की जाति का जानना जरूरी है। जाति का जानेंगे, जाति के बारे में जानकारी होगी, हमें उनके आर्थिक स्थिति के बारे में जान, जानकारी होगी, तभी कानून बनाने में हमें सहायता मिलेगी और न्याय करने के लिए जाति मालूम होना जरूरी है। कोई भी कानून बनाने से पहले इन जातियों को ध्यान में रखा जाता है, कौन पिछड़ा है, कौन कितना शिक्षित है और किस किसको कितने अधिकार मिल रहे हैं। इन चीज़ों कानून बनाते समय इन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है ताकि सबको बराबरी के दर्जे पर लाया जा सके, एक समानता लाया जा सके। उसके लिए ये सारी चीज़ें करनी ज़रूरी होती है। अगर आपको बता दें आरक्षण की, तो ओबीसी को 27 परसेंट आरक्षण है, उनतालीस दशमलव आरक्षण दिए जाते हैं पूरे सौ फीसदी में, जिसमें 50 परसेंट जो है सवर्ण लोगों के लिए है, वो सब उस सवर्ण लोग ही इसमें भरे जाते हैं। उसमें जो आरक्षण जो 50 परसेंट मिलता है उसमें ओबीसी को 27 परसेंट मिलता है, एससी को 15 परसेंट मिलता है और एसटी को सात दशमलव पाँच परसेंट मिलता है। इसी से घबराई हुई है सरकार और तमाम लोग जो है घबराए हैं, क्योंकि जातीय जनगणना आने के बाद जब ये आंकड़ा निकल कर सामने आता है कि ओबीसी समाज और ये एससी एसटी जो है इनको 80 और 20 की जो आंकड़े हैं वो 80 पर आने के बाद वो अपने हक अधिकार और आरक्षण भी 80 की तादाद से मांगेंगे। वो जितनी संख्या है उस हिसाब से वो आरक्षण मांगेंगे। इस वजह से लोग सभी में बौखलाहट देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम आपको ट्वीट पढ़ के सुनाएं तो लक्ष्मण यादव ने ट्वीट किया है, जिनकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। राष्ट्र निर्माण के लिए जरूरी है कि सबको सबके हिस्से का हक अधिकार मिले। बिहार सरकार को बधाई दें, आज उन्होंने बड़ा कदम उठाया है। वहीं AKHILESH YADAV ने भी ट्वीट किया है, अब बिहार के तर्ज पर उत्तर प्रदेश में भी जातीय जनगणना होनी चाहिए। आज बिहार में जातीय जनगणना के आंकड़े आए हैं, इसमें भाजपाई घबराई हुई है। पिछड़ा, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की आबादी तिरसठ परसेंट है, वहीं अनुसूचित जाति और जनजाति की आबादी 21 फीसदी है। सामान्य वर्ग की आबादी पंद्रह दशमलव पाँच परसेंट है। राहुल गांधी ने भी इस मामले पर ट्वीट किया है। राहुल गांधी जबकि पहले ही बयान दे चुके हैं कि अगर उनकी सरकार आती है तो वो पूरे देश में जातीय जनगणना कराएंगे और उसके बाद उन्होंने ट्वीट किया है, बिहार की जातीय जनगणना से पता चल रहा है कि वहां OBC plus SC plus ST जो है कुल मिलाकर चौरासी फीसदी है। केंद्र सरकार ने 90 सचिवों में सिर्फ तीन ओबीसी हैं, जो भारत का मात्र पाँच परसेंट बजट संभालते हैं। इसलिए भारत के जनजातीय आंकड़े जानना जरूरी है। जितनी आबादी उनका हक ये प्रण है। राहुल गांधी लगातार जो है जातीय जनगणना को लेकर समर्थन दे रहे हैं और लगातार मांग कर रहे हैं। वहीं लालू प्रसाद यादव का भी बयान आया है, उन्होंने भी ट्वीट कर कहा है, आज गांधी जयंती पर इस ऐतिहासिक क्षण के हम सभी साक्षी बने हैं। बीजेपी की अनेकों साजिशों, कानूनी अड़चनों और तामर तमाम षड्यंत्र के बावजूद आज बिहार सरकार ने जाति आधारित सर्वे को रिलीज किया है। ये आंकड़े वंचितों, उपेक्षितों और गरीबों के समुचित विकास और तरक्की के लिए समग्र योजना बनाने एवं हाशिए के समूह को आबादी के अनुपात में प्रतिनिधित्व देने में देश के लिए नजीर पेश करेंगे। सरकार, उन्होंने आगे लिखा है, सरकार को अब सुनिश्चित करना चाहिए कि जिसकी जितनी संख्या है उसकी उतनी हिस्सेदारी हो। हमारा शुरू से ही मानना है कि राज्य के संसाधनों पर न्याय संगत अधिकार सभी वर्गों का हो। केंद्र ने 2024 में जब हमारी सरकार बनेगी तब हम पूरे देश में जातीय जनगणना करवाएँगे और दलित, मुस्लिम, पिछड़े और अति पिछड़े और अति पिछड़े विरोधी भाजपा को सत्ता से बेदखल करके रहेंगे। तेजस्वी यादव ने भी ट्वीट किया है, कम कम समय में जातीय आधारित सर्वे के आंकड़े एकत्रित एवं उन्हें प्रसारित कर बिहार आज फिर से ऐतिहासिक क्षण का गवाह बना है। दशकों के संघर्ष ने एक मील का पत्थर हासिल किया है। इस सर्वेक्षण ने न सिर्फ वर्षों से लंबित जन जातिगत आंकड़े प्रदान किए हैं, बल्कि उसकी सामाजिक आर्थिक स्थिति को भी ठोस संदर्भ दिया है। अब सरकार त्वरित गति से वंचित वर्गों के समग्र विकास एवं हिस्सेदारी को इन आंकड़ों के आलोक से सुनिश्चित करेगी। और भी तमाम चीजें जो है इन्होंने बताई हैं। इसके साथ ही हम आपको एक और चीज बताएँगे, ये तमाम लोगों के बयान आए हैं, बीजेपी और विपक्षी दल, सत्ता पक्ष, सबके तमाम बयान जो है वो अलग बात है, लेकिन जो टीवी मीडिया है वो एक अलग जो है इस जातीय जनगणना को पूरी तरीके से एक विवाद विवादित बनाने में पूरी जुटी हुई है। टीवी मीडिया जो है इसको पूरी तरीके से गलत साबित करने में लगा है और दीपक चौरसिया जो है टीवी पर साफ तौर पर बैठकर बता रहे हैं कि किसी की जाति नहीं पूछनी चाहिए। दो है पढ़ पढ़ कर साबित करने में लगे हैं और बताने लग रहे हैं कि किसी की जाति नहीं पूछनी चाहिए, ये गलत चीज है। बिहार में जो है जाति के आधार पर नीतीश कुमार ने जो है बिहार को बांट दिया है अलग-अलग जातियों में। साफ तौर पर समीकरण समझा रहे हैं लालू यादव के वोट बैंक को एम प्लस वाई के जो है समीकरण, वोट बैंक का समीकरण समझा रहे हैं। अब हम आपको बता दें, एम प्लस वाई जो है, एम प्लस एम जो है मुस्लिम और प्लस वाई जो है वाई मतलब यादव समाज को ये साफ तौर पर बता रहे हैं। और आंकड़े जो है परसेंटेज गिन के बता रहे हैं कि यादव और मुस्लिमों की जो वोट मिल जाएगी तो यादव, जो लालू यादव की जो वोट बैंक है वो सबसे मजबूत होगी। और इसी के लिए जो है बिहार को जाति के आधार पर बांटा जा रहा है और बांटने का काम किया जा रहा है। तमाम जो मीडिया चैनल है, टीवी चैनल है, लगातार ये अब एजेंडा चलाना शुरू कर चुका है कि जाति के आधार पर लोगों को बंटवारा किया जा रहा है। बड़ी मुश्किल से जो है बीजेपी ने और नरेंद्र MODI की सरकार ने हिंदुओं को संगठित किया था, 80% को एकजुट किया था। अब जो है उसको नीतीश कुमार ने बांट दिया है, हिंदुओं को बांटने का काम किया है अलग-अलग जातियों में। इस पूरी बातचीत पर आप क्या, आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। ये जो जातीय जनगणना हुई है वो पूरे देश में अब होना चाहिए कि नहीं? बिहार में जो, जो आंकड़े सामने आए हैं निकलकर वो सही है या नहीं? पूरी बातचीत पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।